Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Jammu Kashmir SET 2024 examination की आप भी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम आपको 300 में से कितना स्कोर करना होगा। सो, आज की इस वीडियो में स्टूडेंट्स मैं आपको आपके सब्जेक्ट और आपकी कैटेगरी वाइज एक डिटेल्ड लिस्ट देने वाली हूँ, जिससे आप लोगों को एक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि 300 में से मिनिमम कितना स्कोर लाने पर आप पेपर को क्वालिफाई कर पाओगे। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये भी देना चाहती हूँ स्टूडेंट्स, एग्जाम में बहुत कम टाइम बाकी है। ये जरूरी है कि आप एग्जाम के लेवल के हिसाब से एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी करें एंड इन सब के लिए Paper 1 का complete course मैं लेकर आई हूँ, जिसका न्यू बैच हमारा कमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है। डेली लाइव लेक्चर्स के साथ यहाँ पर पेपर से पहले आपका पूरा सिलेबस तो कवर हो ही जाएगा, साथ ही स्टूडेंट्स आप लोगों को हम लाइव मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड करवाते हैं, PDF Notes मिल जाएंगे। रिविजन के लिए ये 5000 क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि लगभग सभी स्टेट्स में बार-बार पूछे गए हैं। jkset के PYQs भी यहाँ पर आंसर्स और एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों को मिल जाएंगे। तो ये एक सबसे अच्छा तरीका है इस एग्जामिनेशन की तैयारी करने का। एंड यहाँ से Paper 1 में 50 में से 35 plus questions as it is जरूर आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही आपको Global Online App जरूर डाउनलोड करना चाहिए। यहाँ पर काफी सारा कंटेंट आपको मिलेगा ताकि पता चल जाए कि कैसा कोर्स हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम, कंटेंट पर जाइए, यहाँ पर देखिए हिंदी इंग्लिश बायलिंगुअल अलग-अलग कोर्सेज हैं, लाइव लेक्चर्स आपको मिल जाएंगी। एंड और भी कोई डाउट्स हैं तो गिवन नंबर्स पर WhatsApp के थ्रू कॉन्टैक्ट आसानी से आप सभी कर सकते हो। तो चलिए फिर डिस्कशन पर आगे बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स देखिए, इस साल यानी कि 2024 में JKSET Exam को क्वालिफाई करने के लिए 300 में से कितने मार्क्स चाहिए, इसका सबसे बेहतर आइडिया आप लोगों को मिल सकता है प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन के रिजल्ट के बेसिस पर। सो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन का रिजल्ट हम यहाँ पर डिटेल में एनालाइज करेंगे ताकि आप लोगों को क्लियर आइडिया मिलता रहे कि कितना स्कोर करना चाहिए। सो, देखिए, अगर स्टूडेंट्स आप लोगों का सब्जेक्ट केमिकल साइंस है और आप लोग जनरल यानी कि अनरिजर्व्ड कैटेगरी से हो तो 300 में से कम से कम 174 आपको स्कोर करना होगा। अब यहाँ पर आप बोलोगे कि मैम हर साल क्या 174 वालों का ही पेपर क्वालिफाई होता है? तो स्टूडेंट्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक मैं आप लोगों को एवरेज रेंज बता देती हूँ, ठीक है। जनरल कैटेगरी में अगर आप लोग हो तो मिनिमम आपको 170 से 180 केमिकल साइंस में स्कोर करना है, फिर आपका एग्जामिनेशन गारंटेड क्वालिफाई हो जाएगा। मिनिमम ये बोल रही हूँ, मैक्सिमम तो 200 प्लस आसानी से स्कोर किया जा सकता है SET Exam में। एक इंपॉर्टेंट चीज और बता देती हूँ कि ये वाली जो लिस्ट है आप देख सकते हो, ये यूटी जेके के लिए है, ठीक है। जम्मू कश्मीर यूटी के लिए ये वाली लिस्ट है। लद्दाख वालों के लिए अलग से लिस्ट आगे रहेगी जो मैं आपके साथ फिर शेयर करूंगी, ठीक है। वैसे ही स्टूडेंट्स आपका सब्जेक्ट अगर लाइफ साइंस है मान लीजिए और आप एससी कैटेगरी से हो तो ओवरऑल 300 में से अप्रोक्सीमेटली आप लोगों को 135 से लेकर के मिनिमम आपको 135 स्कोर करना होगा, ठीक है। 140, 135 यही कट ऑफ जाती है, इससे ज्यादा या कम नहीं जाती। तो आप लोगों को इस, इस वाले लिस्ट में से एक क्लियर आइडिया ये भी मिल जाएगा कि ये जो मार्क्स है ये एक लिमिट है, लगभग इसी से 5-10 मार्क्स कम या 5-10 मार्क्स ज्यादा जो है आपकी कट ऑफ जाएगी। वो डिपेंड करता है कि क्वेश्चन किस लेवल का पूछा जाता है और स्टूडेंट्स की तैयारी कैसी है। ओके, सो आपको क्या करना है, अपना सब्जेक्ट देखिए, अपनी यहाँ से कैटेगरी देखिए और इस तरीके से उसको मैच करके फिर आप क्वालिफाई, आप यहाँ पे स्कोर चेक कर सकते हो। अब जिस सब्जेक्ट में एन ए लिखा हुआ है इसका क्या मतलब है? अब यहाँ पर Arab culture and Islamic studies है, एससी कैटेगरी एन ए, इसका मतलब ये है कि इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में एससी कैटेगरी का एक भी स्टूडेंट क्वालिफाई नहीं हुआ है, ठीक है। तो एन ए का यही मतलब है। जैसे बुद्धिस्ट, जैन, ये वाले जो सब्जेक्ट्स हैं इसमें देखिए ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कोई भी स्टूडेंट ने क्वालिफाई नहीं किया है। अब यहाँ पर बात ये आती है कि होते कितने बच्चे क्वालिफाई हैं, क्या सब्जेक्ट वाइज कुछ बच्चों को सेलेक्ट किया जाता है, क्वालिफाई किया जाता है या फिर ओवरऑल क्वालिफाई किया जाता है। तो स्टूडेंट्स जितने भी बच्चे, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो एग्जामिनेशन वाले दिन जाते हैं, पेपर देने जाते हैं, पेपर वाले दिन अटेंडेंस नोट जिनकी होती है, उसका टॉप 6% जो स्टूडेंट होते हैं ओवरऑल सब्जेक्ट्स में उनका पेपर क्वालिफाइड माना जाता है, ठीक है। उसमें हो सकता है जनरल के कितने आ जाएं, एससी के कितने आ जाए, किसी सब्जेक्ट के कम, किसी के ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल 6% स्टूडेंट्स को सेलेक्ट किया जाता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरी जरूरी सूचना आपको ये बता देती हूँ, जैसे देखिए आपका Paper 1 100 मार्क्स का होता है और पेपर 2 200 मार्क्स का होता है। तो एक कंफ्यूजन बच्चों में ये भी रहेगा कि क्या Paper 1 के मार्क्स अगर हम Paper 1 में क्वालिफाई करते हैं उसके बाद ही पेपर 2 के मार्क्स ऐड किए जाएंगे, तो इसका जवाब है नहीं। आप लोगों का Paper 1 और पेपर 2 दोनों का मिला करके 300 में से जो स्कोर होगा वो आपका रिजल्ट बताएगा। बहुत बच्चे ऐसे हैं जो Paper 1 में 100 में से 80 स्कोर करते हैं, ठीक है, और 200 में से वो लोग मान लीजिए 100 स्कोर कर रहे हैं, तो ओवरऑल 180 मार्क्स बन गए और पेपर क्वालिफाई हो गया। बहुत से बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कि Paper 1 में, जिनका Paper 1 में 40 मार्क्स स्कोर होता है और लेकिन पेपर 2 में 150 होता है, ठीक है। तो ये कुछ भी मार्क्स हैं, किसी भी पेपर में कम या किसी में भी ज्यादा नंबर आपके रहते हैं, that is not important. Overall 300 में से आपका कितना स्कोर रहता है, आपकी कैटेगरी से कितना स्कोर रहता है, वो इंपॉर्टेंट है।
Okay, so safe score general category वालों के लिए एक सेफ स्कोर मैं ये बताती हूँ कि 180 से ज्यादा अगर आपके नंबर हैं, ठीक है, तब आप सेफ हो। और कुछ सब्जेक्ट्स हैं जैसे आप देखो कश्मीरी जिसमें काफी ज्यादा बच्चे रहते हैं, ठीक है, इसके अलावा लिंग्विस्टिक है, इसमें बहुत सारे बच्चे होते हैं, पर्शियन में बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, तो इसमें 200 प्लस आप लोगों को टारगेट रखकर चलना है कि इतने मार्क्स तो हमें कुछ भी करके 300 में से लेकर आने ही हैं। तो आप इसके लिए Paper 1 और पेपर 2 दोनों को साथ में रख के तैयारी करते रहिए। अब ये लिस्ट थी ओवरऑल, देखो कितने स्टूडेंट्स क्वालिफाई हुए थे 2023 में। जम्मू कश्मीर यूटी के अंडर 1130 बच्चों को क्वालिफाई किया गया था, ठीक है, हर सब्जेक्ट हर कैटेगरी के टोटल इतने स्टूडेंट्स थे। अब यहाँ पर ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये क्या है, ये टोटल 6% है उन स्टूडेंट्स का जिन्होंने एग्जामिनेशन दिया था। इसके अलावा ये है, अब देखिए यूटी ऑफ लद्दाख, लद्दाख के लिए जिन्होंने एल ए सेट के लिए अप्लाई किया है वो स्टूडेंट्स देख सकते हैं, इसमें कट ऑफ बहुत कम जाती है। मैक्सिमम में तो स्टूडेंट्स है ही नहीं, कई बच-, कई सब्जेक्ट्स ऐसे जिसमें स्टूडेंट्स थे ही नहीं, फॉर्म ही नहीं भरा, और कई ऐसे थे जिसमें किसी ने क्वालिफाई नहीं किया, ठीक है। सो जैसे केमिकल साइंस में देखिए, यहाँ पर हमने देखा केमिकल साइंस में अनरिजर्व में 174 और 180 अर्थ में था, ठीक है। और यहाँ पर देखिए 186 ये अर्थ वाला, ये अर्थ एटमॉस्फेयर, इसमें कट ऑफ जो है यूटी लद्दाख के लिए बढ़ गई है 2 नंबर से और केमिकल साइंस के लिए घट गई है। तो ओवरऑल ये जो स्कोर आपको दिख रहा है एग्जैक्ट ये स्कोर नहीं होगा, जैसे 158 है तो हो सकता है 150 चला जाए, हो सकता है 162 चला जाए, तो ये एक रेंज आप लोगों को मानकर चलनी है। जैसे यहाँ पर देखिए ST category physical science 146 था, तो आप इसको 140 से 150 के बीच में टारगेट मानकर चलिए कि एटलीस्ट इतना तो हमें क्वालिफाई, इतना तो हमें स्कोर करना ही है ताकि हम पेपर को क्वालिफाई कर सकें। तो स्टूडेंट्स मैं यहाँ पर उम्मीद कर रही हूँ कि जो भी आपके मन में सवाल थे मार्क्स को लेकर के वो काफी हद तक क्लियर हो चुके होंगे। इसके अलावा भी कोई कंफ्यूजन अगर है, कोई भी सवाल है पेपर को लेकर के, पेपर के सिलेबस को लेकर के, पैटर्न को लेकर के, तो आप ये दो नंबर्स हैं हमारे, इन पर कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है, या फिर डायरेक्टली मुझे कमेंट भी कर सकते हो। सो इसी के साथ यहाँ पर देख लीजिए रिमेनिंग सब्जेक्ट जो है, ये लिस्ट अगर आपको चाहिए कट ऑफ वाली तो भी नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए। एंड इसी के साथ फिर सेशन को एंड करते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज और बता दूं कि लद्दाख यूटी के जो रीजन है इसमें देखिए लद्दाख यूटी में सिर्फ 76 स्टूडेंट्स ने पेपर को क्वालिफाई किया था, ठीक है, टोटल 76 स्टूडेंट्स का ही पेपर सेट क्वालिफाई हुआ था। तो यही मार्क्स रहते हैं, लगभग यही चीजें रहती हैं। आप लोगों को ये टारगेट लेकर चलना है कि Paper 1 बहुत इजीली पढ़ा जा सकता है। अगर आप 100 में से Paper 1 में 80 प्लस टारगेट मानकर चलो, जो कि बिल्कुल पॉसिबल है। इसके लिए आपको क्या पढ़ना है, आपको एक तो UGC NET examination के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ने हैं कम से कम 2020 से लेकर के 2024 तक के, ठीक है। इसके अलावा जितने भी स्टेट्स के SET Examination है, जैसे हमारे पास महाराष्ट्र सेट है, एचपी सेट होता है, मध्य प्रदेश होता है, छत्तीसगढ़ होता है, वेस्ट बंगाल का होता है, कर्नाटका सेट होता है, बहुत सारे स्टेट्स हैं जिनके SET Exam हर साल होते हैं, ठीक है। Jammu Kashmir सेट ही देखिए हर साल होता है। तो इन सब के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं, क्वेश्चंस के साथ साथ ऑप्शंस भी पढ़ने हैं। ऐसे अगर पढ़ोगे तो Paper 1 में आसानी से 80 प्लस स्कोर किया जा सकता है। तो कोर्स को भी ज्वाइन कर लीजिए, गिवन नंबर्स पर आसानी से आप कांटेक्ट कर लीजिए। सो, इसी के साथ फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगी होगी। कोई भी सवाल है कमेंट कर लीजिए मुझे, या गिवन नंबर्स पर WhatsApp के थ्रू डायरेक्टली हमारी टीम से कांटेक्ट कर लीजिए। सो एंड करते हैं। Thank you so much and all the very best.